हेलो ट्रेडर्स, बजाज फाइनेंस को आज के दिन हमने ट्रेड किया है। अभी हमारा ट्रेड चल ही रहा है इसके अंदर seven five one four point six zero पर हमारी एंट्री है। प्राइस बहुत देर से उस रेंज के पास में ही ट्रेवल कर रहा है और हो ना हो आज ही अगर हमारा स्टॉप लॉस हिट कर देता है तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जिस तरह के मूवमेंट इसके अब हमें दिख रहे हैं, आसार यही है कि हो सकता है कि हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाए, बिकॉज यहाँ पर वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो चुकी हैं। ये वाली कैंडल जब फॉर्म हो रही थी तो इसमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया था कि प्राइस के अंदर मूवमेंट्स होने चाहिए। हालांकि कैंडल फॉर्म हो जाने के बाद में मूवमेंट्स तो हुए, बट इस तरह के मूवमेंट्स का कोई फ़ायदा नहीं, ये ना के बराबर ही है। Price up and down, up down. अभी भी देखिए प्राइस हमारे जस्ट एंट्री प्राइस के नीचे आने के बाद में सीधे ऊपर की तरफ गया है। तो कोई बहुत अच्छे मूवमेंट, कोई ख़ास मूवमेंट नहीं हुए। प्राइस एक तरह का साइडवे मूव ही दिखा रहा है। यहाँ पर हमने बाई किया, बाई करने के पीछे का रीज़न और टारगेट्स वगैरह के ये हम आपको एक बार बता देते हैं। देखिए अब डेली टाइम फ्रेम पर देखिए यहाँ पर Falling Rose पैटर्न फॉर्म हुआ है। इस पैटर्न के ऊपर हमने काफ़ी सारे ट्रेड्स आप लोगों को एग्जीक्यूट करके दिखाए और इस फॉर्मेशन को, इस पैटर्न को बहुत अच्छी तरह से आप लोगों के साथ हमने एक्सप्लेन भी किया है। सेम चीज़ है आईसीआईसीआई बैंक के अंदर कल ग्रीन कैंडल फॉर्म होनी थी, ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई। बजाज फाइनेंस के अंदर भी सेम एक्सपेक्टेशन है। आज डेली टाइम फ्रेम पर मार्केट क्लोज होते होते एक अच्छी ग्रीन कैंडल हमें देखने को मिल सकती है, अगर इसने हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं किया तो, क्योंकि काफ़ी अच्छे प्राइस एक्शन यहाँ पर हैं। एंड हायर टाइम फ्रेम पर देखिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर की ये वाली कैंडल है जिसका लो बहुत अच्छा एक सपोर्ट एरिया है। सो ये हमारी आज की मास्टर कैंडल है। इसके अकॉर्डिंग ये सारी एनालिसिस और रीडिंग्स हमने की हैं। प्राइस ने क्या किया है कि अगर हम कुछ भी नहीं करके सिर्फ एक लाइन हम यहाँ पर पुट करेंगे इस ग्रीन वाली कैंडल, उसका कलर हम कर देते हैं चेंज, चलिए करते हैं ब्लू। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ, तीन दिन तक मार्केट डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग कर रही है। लास्ट टू डेज से आप देखोगे तो price open close open close इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे ही कर रहा है। ओके, एक तरह से अगर हम इस ब्लू वाली लाइन से काउंटिंग या रीडिंग करते हैं तो समझ में आता है कि ये लेवल के नीचे ही ओपन और क्लोज लगा रहा है। ओके, आज इसने क्या किया, एक गैप अप ओपनिंग दिखाई और ये gap up opening strong opening में काउंट हो गई। क्यों? दो चीज़ें हैं। सबसे पहले तो अगर हम वॉल्यूम से आएंगे तो वॉल्यूम्स देखिए डाउन साइड की तरफ मेरी फॉल हो रही हैं, वो गिर रही हैं। प्राइसेस में आप आओगे तो इसके अंदर देखिए बड़ी बड़ी रिजेक्शन कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं। लोज हालांकि डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, हाइज डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, ओपन और क्लोज सारे प्राइसेस डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। ये अगर बियरिश सिम्टम है तो मार्केट को नीचे की तरफ आना चाहिए। ये इन दोनों ही कैंडल्स को अप साइड की तरफ ब्रेक करके एक गैप अप ओपनिंग दिखा करके क्यों ओपन हो रहा है प्राइस? इसके बाद भी अगर मार्केट को नीचे की तरफ आना तो फिर इसको नीचे की तरफ आना चाहिए ना। ये अपने प्रीवियस सपोर्ट के पास में सपोर्ट्स क्यों ले रहा है, क्यों इस ग्रीन वाली कैंडल के लो के पास में मार्केट रुक रही है? ये तो सब सबसे पहली लॉजिकल चीज़ है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। वॉल्यूम्स भी हम जब देख रहे हैं तो यहाँ पर Falling Rose पैटर्न है, तो जितने भी क्राइटेरियाज हैं सब यही इंडिकेट कर रहे हैं कि मेजोरिटी यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग कर सकती है, लेकिन प्रॉफिट उसी को होगा जो आज के दिन इसके अंदर बाइंग करते हुए चलेगा। और बाइंग भी ऐसे वैसे नहीं कि कहीं पर भी मन हुआ तो आपने बाई कर लिया। एक प्रॉपर एनालिसिस के अकॉर्डिंग पॉइंट ऑफ एक्शन निकालना पड़ेगा। पॉइंट ऑफ एक्शन निकालने के लिए वाली मास्टर कैंडल जो हमारी है काफ़ी है। आप इसके लो पर ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। यहाँ पर देखिए मार्केट साइडवे है ना, फिर भी हम इसके अंदर बने हुए क्योंकि हमें ऐसा लग रहा है कि स्टॉप लॉस हिट नहीं होना चाहिए और बाकी तो फिर तो मार्केट है, मार्केट इज़ सुप्रीम, जो मार्केट को करना है वो करे, हमारा काम एनालिसिस करने का। यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ ये होती है ना कि हमारे पास कई सारे ऑप्शंस होते हैं। नहीं बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व है, टाटा स्टील है, एच सी एल टेक है, तमाम स्टॉक्स हैं, आई सी आई सी आई बैंक है, एक्सिस बैंक है, H D F C bank है, जितने भी स्टॉक चाहो कोई ना कोई तो आपको आपके लेवल पर आपके परफेक्ट सेटअप पर मिलेगा, आप उसको ट्रेड करो। ये अपनी स्ट्रेंथ होती है। हम ट्रेडर्स हैं, हमारे साथ ऐसा ही होता है। मालूम है ये स्टॉप लॉस है, कंडीशंस भी काफ़ी ज़्यादा हैं, ऐसा लग रहा है हमको कि प्राइस अभी नीचे की तरफ जा सकता है, क्योंकि जो क्लोजिंग्स मॉर्निंग से नहीं हो पा रही थी वो इस वाली कैंडल ने कर दी है, तो चांसेस लग रहे हैं कि स्टॉप लॉस चला जाएगा, लेकिन नहीं निकल सकते। रूल्स रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग अगर हम काम कर रहे हैं तो हम नहीं निकल सकते, परमिशन नहीं है हमें बाहर निकलने की, या तो स्टॉप लॉस या टारगेट, दो में से कोई एक ही चीज़। अभी की कंडीशन आपको हम दिखाएं तो ये है, लेकिन हम पूरा वेट करेंगे। जितना हमारा स्टॉप लॉस हमने लगा रखा है पूरा का पूरा स्टॉप लॉस या तो जाएगा हम तभी निकलेंगे, नहीं जाएगा तो जो भी होगा उतना लेकर के निकलेंगे। वैसे चांसेस हमने शुरुआत में बता दिए थे आपको कि हमें देख करके लग रहा है कि असल चला जाएगा, सो <laughs> कोई बात नहीं, देखते हैं, वेट करते हैं कितनी देर में स्टॉप लॉस जाएगा, देखते हैं। स्टॉप लॉस जाता ही ग्रुप में हमने आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया था कि two thousand six hundred and sixty two rupees fifty पैसे का स्टॉप लॉस गया। ये सारे स्क्रीनशॉट्स हैं जो कि TELEGRAM CHANNEL पर हम लगातार आप लोगों के साथ शेयर कर रहे थे उसी समय जिस समय हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे थे या जब हमारा ट्रेड अपना चल रहा था। सो स्टॉप लॉस चला गया, लास्ट में तो स्टॉप लॉस चला गया था। हालांकि मार्केट पूरी साइडवेज थी। हमारे पास एक दो स्क्रीनशॉट्स आए हैं, अभी हम आपको दिखाएंगे थोड़ी देर में। तो उसमें कॉमन क्वेश्चन यही है कि जब हमें लग रहा है, जब हम देख रहे हैं कि मेरा स्टॉप लॉस जा सकता है, तो फिर क्यों वहाँ से बाहर नहीं निकले। ये अपनी ट्रेड बुक है, इसमें आज के स्टॉप लॉसेस वगैरह देख लेंगे, क्वांटिटीज देखेंगे। सबसे पहले पोजीशन बुक ओपन करते हैं। ओवरऑल जो हमारा आज का लॉस है दो हज़ार छः सौ सिक्सटी टू रुपीज़ फिफ्टी पैसे का स्टॉप लॉस है। तो ठीक है, मतलब एक ये सेटिस्फेक्शन होता है कि जितने पॉइंट्स का लॉस हमने ट्रेड स्टार्ट करने से पहले अपना प्रीफर किया तो मेरा उतना ही लॉस हुआ, हमने ज़्यादा उसको स्ट्रेस नहीं किया, बहुत ज़्यादा तक वेट नहीं किया। स्टॉप लॉस हिट हुआ, हम चुपचाप बाहर निकल गए। ऑर्डर बुक में आप देखिए 150 क्वांटिटी का स्टॉप लॉस जो हमने लगाया था seven four nine five point five five पर हमारा स्टॉप लॉस था। क्वांटिटीज़ 150 आई थी, थोड़ा कम ही क्वांटिटी के साथ में काम किया था क्योंकि क्वेश्चन मेरे पास है जिसमें से दो चैट्स हम आप लोगों के साथ शेयर भी करेंगे। यहाँ पर देखिए जैसे ही प्राइस, क्योंकि लाइव मार्केट में हम कॉन्टिन्यूसली ये चार्ट शेयर कर रहे थे, एक जो डे लो बन रहा था मेरा उस वक्त का जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे थे, तो यहाँ पर आप मान के चलो कि जैसे ग्रीन रेड कैंडल है और जो डे लो बन रहा था वो इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे बन रहा था, तो हमने क्या किया ना, जस्ट इस ग्रीन वाली कैंडल के थोड़ा सा नीचे अपना स्टॉप लॉस रख दिया था फिलहाल।
अब बात ये होती है कि जब हम देख रहे हैं ये रेड वाली कैंडल की विक, इसके नीचे अभी तक मार्केट ने क्लोजिंग नहीं की और यहाँ पर आकर के प्राइस क्लोज कर रहा है। वॉल्यूम्स को आप ऑन कर लो तो थोड़ा सा वॉल्यूम भी हम देख रहे हैं कि इसके अंदर हरकत हुई है, वॉल्यूम्स थोड़ी बहुत इंक्रीज हुई, हालांकि पूरी वॉल्यूम ड्राई है, पूरे दिन इसके अंदर वॉल्यूम्स नहीं रही हैं। प्राइस हमारा नीचे की तरफ तो आया लेकिन वापस से फिर वहीं पर ये घूम करके क्लोज हो गया, जहाँ हमारा स्टॉप लॉस था ना, बिल्कुल वहीं पर ही चला गया। कहीं आज बजाज फाइनेंस कहीं गया ही नहीं, ये साइड वे रहा है। तो क्वेश्चन ये उठता है कि जब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस जा सकता है और हम बार बार खुद भी कह रहे हैं कि आज मेरा स्टॉप लॉस जा सकता है, तो हम बाहर क्यों नहीं निकल रहे हैं? जो भी बात हम ऑलरेडी ये सारी बातें हम आपको बता चुके हैं, कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको हमेशा अपने पास रखनी चाहिए। कुछ बातें हैं जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो तो आपके जहन में वो चीज़ें होनी ही चाहिए। आप सोचो ना सोचो, अनकॉन्शियस माइंड में वो सारी चीज़ें हमेशा रन करती रहनी चाहिए। एंड उनमें से एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है रिस्क मैनेजमेंट। एक बार अगर हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर दे रहे हैं तो या तो मेरा स्टॉप लॉस जा सकता है या तो फिर हमारा टारगेट मिल सकता है। हम बीच में नहीं निकलते हैं, हम नहीं निकलेंगे बीच में। हम आपको आज का एग्जांपल दें कि जैसे ये मेरा डे लो पर स्टॉप लॉस लगा हुआ है और हम आपसे अगर ये बात बोल रहे हैं जस्ट कि चलिए ठीक है, हमने जो अपनी एंट्री यहाँ पर ली थी, ये इस ग्रीन वाली कैंडल के जस्ट लो, जो लो था यहाँ पर हमारी अपनी एंट्री थी। अब हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ रहा है, तो हम हमारा मन तो यही सोचेगा ना कि मेरा स्टॉप लॉस जा सकता है, स्टॉप लॉस जा सकता है, स्टॉप लॉस जा सकता है, क्योंकि हमारे अंदर से आवाज़ आ रही है, हम ये सोच रहे हैं कि स्टॉप लॉस जा सकता है तो हम निकल थोड़ी ना जाएंगे। हो सकता है जो हम सोच रहे हैं वो गलत हो। दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिएगा। हम हो सकता है कि जो बातें हम सोच रहे हैं कि मेरा स्टॉप लॉस जा सकता है, ये होता है डर, ये फियर होता है। मालूम है, देख रहे हैं कि स्टॉप लॉस जा रहा है, क्यों कोई शौक है क्या हमें स्टॉप लॉस देने का? हम जानबूझ करके थोड़ी ना स्टॉप लॉस दे रहे हैं, लेकिन ये मेरे रिस्क मैनेजमेंट के रूल्स में आता है, ये मेरी रूल गाइड में आता है कि हम निकलेंगे नहीं बाहर, चाहे जो भी हो जाए, क्योंकि मेरा एक फियर भी तो हो सकता है। हालांकि उस फियर की वजह से आज मेरा स्टॉप लॉस चला गया, ठीक है, इस कैंडल में पूरा का पूरा स्टॉप लॉस मेरा चला गया। अब इसका दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू, अभी हम बोल रहे थे ना कि दो पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए। अब मान लीजिए हम यहाँ पर निकल जाते हैं क्योंकि हमारे अंदर से आवाज़ आ रही थी कि स्टॉप लॉस जा सकता है, अब इस वजह से, अपने फियर की वजह से हम यहाँ से निकल जाते, तो आज क्या होता पता है, हम स्टॉप लॉस नहीं देते अपना, हम स्टॉप लॉस नहीं देते तो हम बड़े खुश हो जाते, अरे वाह अब तो हम ट्रेडर बन गए, भविष्यवाणी करने लगे, हमने कहा स्टॉप लॉस जा सकता है, आज मेरा स्टॉप लॉस चला गया, वाह आज मेरा स्टॉप लॉस बच गया। तो आपने क्या किया, क्या किया, ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच सौ रुपये बचा लिए अपने। मान लीजिए यही सिनेरियो कल बन रहा है। आज क्या हुआ कि प्राइस नीचे की तरफ आया, हमने सोचा कि स्टॉप लॉस जा सकता है, स्टॉप लॉस चला गया।
कल भी तो ऐसा हो सकता है कि प्राइस यहाँ पर आपका सपोर्ट ले, प्राइस नीचे की तरफ आए, आपके सभी सपोर्ट्स को नीचे की तरफ ब्रेक कर दे, जो मेजर कैंडल उसके नीचे क्लोजिंग कर दे। आप कल भी वही सोचोगे जो आपने आज सोचा और जिस वजह से आप यहाँ से बाहर निकल गए। कल क्या होगा कि हमने ऐसा सोचा था आज के बजाज फाइनेंस के ट्रेड में मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया, हो सकता है कल ऐसा हो तो कल भी आप बाहर निकल जाओ, लेकिन जब आप कल बाहर निकलोगे ना तो पता है क्या होगा, बजाज फाइनेंस जैसे ही आप बाहर निकलोगे प्राइस विदाउट आपका स्टॉप लॉस हिट किए ऊपर की तरफ जाएगा और सस्टेन होने लगेगा, जैसा कि आज भी हुआ था। हमें लगा कि प्राइस ऊपर की तरफ चला जाएगा, अब तो चला जाना चाहिए, लेकिन वापस नीचे की तरफ आ गया। हो सकता है कल ही नीचे की तरफ ना जाए और सीधे ऊपर की तरफ चला जाए। आपने क्या किया, आपने कल तो हज़ार पाँच सौ रुपये बचा लिए थे अपने, लेकिन कल के हज़ार पाँच सौ रुपये के बचाने के चक्कर में आज का आपका आठ नौ हज़ार रुपये का प्रॉफिट चला गया हाथ से। तो वो आठ हज़ार ज़रूरी है या फिर ये एक हज़ार ज़रूरी है? ये साइकोलॉजिकल बहुत बड़ा गेम होता है मार्केट में। रिस्क आप कोई भी, हम आपको पॉइंट ऑफ एक्शन बता दें, एंट्री के पॉइंट्स बता दें, स्ट्रेटजी बता दें, हायर लोअर टाइम्स बता दें, वॉल्यूम्स बता दें, आप कहीं भी जाओ, इंडिकेटर सीख लो, एसएमसी सीख लो, चाहे जो सीख लो, जो मर्जी सीख लो, वो सारी चीज़ें काम करती हैं। लेकिन एक लेवल के बाद सुप्रीम क्या है, जैसे मार्केट सुप्रीम है ना, वैसे ही मार्केट के अंदर अगर कोई काम कर रहा है तो उसका रिस्क एंड मनी मैनेजमेंट ही सुप्रीम है, बाकी कुछ भी नहीं, उसके आगे कुछ भी नहीं। टेक्निकली अगर आप गलत हो जा रहे हो तो कोई बात नहीं, वो चीज़ें कल सुधर सकती हैं क्योंकि वो टेक्निकली वो सारी की सारी आपके हाथ में है। अगर गलत हो रही हैं तो हो सकता है आप चाहो नहीं, वो अनचाहे में गलतियाँ हो जा रही हैं, लेकिन अगर यहाँ पर आपने गलती की तो इसका मतलब कि ये आप चाह कर कर रहे हो। यहाँ पर आप ओवर कॉन्फिडेंस में, वाला ट्रेड याद है ना, सबसे थोड़े दिन पहले एक हमने वीडियो शेयर किया था जो लिख करके दे रहे थे कि हिट हो जाएगा, मार्केट आपकी ऊपर ही जाएगी, ऊपर चली जाएगी, हिंडाल्को का ट्रेड था शायद, और मार्केट नीचे की तरफ गिर गई। सेम चीज़ यहाँ पर भी तो अप्लाई होती है कि जब जा सकता है नीचे तो फिर हम क्यों नहीं निकल गए, या कोई भी हो, आप भी हो सकते हो ना, अगर आपको दिख रहा है तो आप क्यों नहीं निकल गए। हमें नहीं निकलना है, हमें परमिशन नहीं है, हमारा रिस्क मैनेजमेंट हमें परमिट नहीं दे रहा है। एक बार आज तक जितने भी ट्रेड्स हमने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं, कई बार होता है कि ऑप्शंस के ट्रेड होते हैं, फॉरेक्स के ट्रेड्स होते हैं, वो हम आप लोगों के साथ शेयर नहीं करते हैं, वहाँ पर अपनी लिबर्टी लेते हैं। कई बार होता है उन रूल्स को हम उतना फॉलो नहीं करते, कई बार हमें स्कैल्पिंग करनी पड़ती है, लेकिन आप लोगों के साथ हम सिर्फ अपने आइडियल ट्रेड्स ही शेयर करते हैं जिसमें कि ज़्यादा से ज़्यादा बातें आप सीखो। अब ये नहीं कि वो हम शेयर नहीं करें तो वहाँ पर हम रूल्स की ऐसी तैसी कर दे रहे हैं। हमेशा हम अपने रूल्स में रिस्क और मनी मैनेजमेंट को सबसे आगे रखते हुए उन्हें कभी हम भूलते नहीं हैं। जो स्टॉप लॉस और जो टारगेट आप लगा देना, फिर उसको ना तो ट्रेल किया जाता है, ना ही हम अपने स्टॉप लॉस और टारगेट के पहले निकलते हैं। कभी भी ऐसा मत करना।
जो क्लास वगैरह में डिस्कस होता है कि कम से कम कम से कम ट्वेंटी टाइम्स हमें अपनी कैपिटल डबल करनी होती है। सौ ट्रेड्स करने होंगे, कुछ पेयर्स बनते हैं स्टॉक्स के, कुछ पेयर्स बनते हैं अपने ट्रेड्स के, किसी भी सेगमेंट के हों वो। तो जितने भी ट्रेड्स किए जाएंगे हर ट्रेड के अंदर रिस्क सेम रहेगा, पर्टिकुलर एक नंबर होता है, उतने ट्रेड्स हम एग्जीक्यूट करेंगे। तो वहाँ पर जितने भी ट्रेड होंगे पर डे के ट्रेड्स फिक्स होते हैं, पर ट्रेड में रिस्क कितना है वो फिक्स होगा, पर ट्रेड में स्टॉप लॉस टारगेट, जो सारी चीज़ें फिक्स। अब मनी मैनेजमेंट का सर्कल आगे की तरफ चलता है। ऐसे भी नहीं होगा कि आपने आज 500 का रिस्क ले लिया, कल आपने 2000 का ले लिया, फिर आज 1500 का ले लिया, फिर आपने 4000 का ले लिया, यहीं पर आप बिगड़ गए, फिर आप लगाते रहो जो स्टॉप लॉस कि हम अपना स्टॉप लॉस हिट होने देंगे, अगर जा रहा तो फिर वो गिर जाए या टारगेट मिल रहा तो मिल जाए। फिर तो ये सारी चीज़, ये भी सारी चीज़ें आपके, आपको एज अ पॉजिटिव निगेटिव में फिर आपके लिए काम करेंगी, फिर इसमें भी लॉस होगा। तो रिस्क हमेशा सेम रहे, टारगेट्स जब तक कंप्लीट ना हो जाए, मतलब नंबर ऑफ ट्रेड्स आपके कंप्लीट ना हो जाए, तब तक उन ट्रेड्स के जितने भी जो आपका रिस्क है उन ट्रेड्स में फिक्स रहना चाहिए। समझ में आया ना? छोटी सी चीज़ है, याद रखना। I hope कि बहुत हेल्प करेगी आपके लिए, बहुत हेल्प करेगी। स्ट्रेटजी नहीं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं, ये वाली points, psychological points, risk management, money management. ये एक दिन का चैप्टर ही नहीं है, ख़त्म करने की पाँच मिनट में हम ख़त्म करते हैं रिस्क और मनी मैनेजमेंट। जब एक्चुअली हम मार्केट में इसकी प्रैक्टिस करने जाते हैं ना, पाँच पाँच छः छः साल लग जाते हैं। कम हम बोल रहे हैं, कम बोल रहे हैं, हमारे रिस्क और मनी मैनेजमेंट बिगड़ जाते हैं। तो ये प्रैक्टिस से आता है, लेक्चर से नहीं आता। किसी को सुन लिया, किसी को देख लिया, किसी ने आपको पीडीएफ शेयर कर दी, उनसे सबसे कुछ नहीं होता। विदाउट प्रैक्टिस समझ में ही नहीं आएगा। लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करनी होती है, वो करो। Thanks and we will meet again.